हेलो हेलो जनता, कैसे हैं आप लोग, क्या हाल चाल? This is me Anupam Upadhyay और आज का जो हमारा सेशन होने वाला है, ये सेशन है आपके सारे के सारे क्वेश्चंस NCERT की जो एक्सरसाइज में दिए गए हैं वो हमें डिस्कस करना है। कौन कौन से क्वेश्चन हैं इस पूरे के पूरे सेशन में बेटा? टोटल हमारे बहुत ही कम 12-13 क्वेश्चन होते हैं, बहुत ही छोटा सा सेशन है, सारे के सारे क्वेश्चंस को हम नंबरिंग वाइज पूरा की पूरा डिस्कस कर देंगे। आपको इसके बाद काफी ज्यादा कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आपको इन क्वेश्चंस के ऊपर बहुत अच्छे से समझ में आने लग जाएगा। चलिए शुरू करते हैं भाई। हमारा पहला, सबसे पहला, सबसे पहला आ, ये वाला टॉपिक। अच्छा, इस टॉपिक के अंदर आपको सबसे एक और इंपॉर्टेंट बात जो है वो याद रखनी है कि एक त्योहार आ रहा है, महाविशाल त्योहार आ रहा है जिसका नाम है MVSAT। अभी MVSAT की खास बात क्या है, इस त्योहार की क्या खास बात है और कौन सा है त्योहार? तो बड़े वेदांतु का MVSAT जो है ये वेदांतु का mega Vedantu scholarship admission test. तो बेटा स्कॉलरशिप एडमिशन टेस्ट है, चीकू भैया तो होते रहते हैं, इसमें हमें क्या ही मिलेगा, हमें देने से क्या फायदा, इस तरह के क्वेश्चन आप लोगों के दिमाग में आएंगे। लेकिन बेटा इसमें आपको 100% स्कॉलरशिप मिलेगी। चीकू भैया सब सुना हुआ है, 100% स्कॉलरशिप वगैरह हमें पता है कि टेस्ट देते हैं तो स्कॉलरशिप मिल जाती है, 100% मिल जाती है, उसके ऊपर आपने स्टार वगैरह भी लगा रखा है, ठीक है। पर पर ये सारी की सारी चीजें कॉमन है। इस इसके साथ एक और बात यह है कि ये जो स्कॉलरशिप है, ये जो टेस्ट है, ये सिर्फ यूनिक बात मैं आपको बताना शुरू करता हूं, ये सब सुनी सुनाई बात है, लेकिन यूनिक बात मैं आपको बताता हूं कि जो स्कॉलरशिप है, ये जो टेस्ट है, ये एट से नाइन, एट से ट्वेल्थ वाले हर एक बच्चे के लिए है, फाउंडेशन वालों के लिए है, नीट वालों के लिए, जेई वालों के लिए, हर एक। आप एट से ट्वेल्थ की क्लास की पढ़ाई करना चाहते हो तो भी आपके लिए टेस्ट है, आप नीट की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो भी आपके लिए टेस्ट है, आप जेई की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो भी आपके लिए टेस्ट है, आप ओलंपियाड्स की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो भी आपके लिए ये टेस्ट है। ये टेस्ट टेस्ट टेस्ट, एक टेस्ट आपको भाई 100% स्कॉलरशिप तो दे ही सकता है, इसके अलावा भी कुछ चीजें और देगा। मैं आपको बताता हूं वो कुछ चीजें क्या होंगी। पहले आपको पता होना चाहिए कि आपके सिटी में सबसे पहले पसंद कर लो कि कौन सा वाला डेट पे आप देना पसंद करोगे। अच्छा, आप नहीं भी दे रहे ना तो एक बार एक डेट तो पसंद करो, अपना लकी नंबर पसंद कर लो। इन चार डेट्स पे ये वाला टेस्ट होने वाला है। कौन कौन सी सिटीज में होने वाला है? चेन्नई, कोयम्बटूर, मदुरई, पौंडीचेरी, त्रिची, हैदराबाद, विजयवाड़ा, विशाखापट्टनम, नागपुर, औरंगाबाद, पटियाला, मुजफ्फरपुर, दिल्ली, बेंगलोर एंड पुणे। इतनी सारी जगह पर यह वाला टेस्ट होने वाला है। तो भाई गजब का आपके लिए टेस्ट है, आपकी अपनी वाली सिटी आप यहां पर सिलेक्ट कर सकते हैं। और इस टेस्ट को देने पे मिलेगा क्या? क्योंकि मैं 100% स्कॉलरशिप तो ठीक है हो गई, पर हमें क्या मिलेगा और क्या मिल सकता है? तो बेटा आपको मिल सकता है इस टेस्ट को देने से प्रोग्राम। कौन सा वाला प्रोग्राम भाई? आपको मिल सकता है यहाँ पे fully paid space research programme, जिसमें आपको एक रुपए भी नहीं देना है, सिर्फ बिस्तर बांध के आना है, बिस्तर नहीं बस्ता बांध के आना है और पूरा के पूरा प्रोग्राम को एंजॉय करना। पूरे के पूरे प्रोग्राम में एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको हर एक चीज देखने को मिलने वाली है। अगर हो सकता है आप ये वीडियो बाद में देख रहे हो, आपको लग रहा हो कि स्कॉलरशिप तो निकल गई, तो आप जब भी अगली बार ये वीडियो, अगली साल इस तरह की कोई स्कॉलरशिप आए, आप किसी भी क्लासेस में हो, आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, जरूर इस एग्जाम को देने की कोशिश करें, या अपने किसी भाई बहन को जरूर बताएं कि भैया एग्जाम दे, इसमें बड़ी बड़ी चीजें मिलती हैं। अब स्पेस वाला चीज है चीकू भाई, ठीक है यार, कुछ बच्चे होंगे जो इनको मिल जाएगा स्पेस प्रोग्राम, हमें क्या मिलेगा यार, हमें अगर स्पेस प्रोग्राम नहीं मिला तो कोई बात नहीं। तो आपको बेटा हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप तो है ही, पापा के आप पूरे कोचिंग के पैसे दो साल के बचा दोगे तो फिर वहां पे आप बार्गेन कर सकते हो, पापा दो साल के कोचिंग के पैसे बचा दिए, जैसे ही कंप्लीट हो वैसे ही एक आईपैड, एक लैपटॉप, एक आईफोन और <laughs> एक मेरे को बाइक दिला देना। इतनी सारी चीजें आप पूरी की पूरी एक साथ मांग सकते हो, ठीक है। अब ये वाली चीज को आप मांग सकते हो। दूसरी बात क्या करोगे, आप अवार्ड जीत सकते हो, और वो अवार्ड में आपको क्या मिलेगा, ड्रोन्स। बेटा समझ रहे हो, ड्रोन्स। यार मैं तो आज भी इमेजिन करता हूँ यार, कोई मुझे एग्जाम में मिल जाता मैं जी जान लगा के पढ़ाई करता। ड्रोन्स, अच्छे हाईटेक बढ़िया क्वालिटी वाले ड्रोन्स आपको मिलेंगे, स्मार्ट डिवाइसेस मिलेंगे, स्मार्ट वॉचेस वगैरह है, जो भी कुछ डिवाइस हो सकता है, ऐसे बहुत अनेक तरह के गिफ्ट मिलेंगे, समझ गए। और बहुत सारे गिफ्ट हैं, ऐसा नहीं एक दो दो, काफी सारे लोगों को ये गिफ्ट मिलेंगे, पिछले साल भी दिए, इस साल भी दिए, अगले साल भी देने वाले, ठीक है भैया। इसके बाद आपको ऑल इंडिया की रैंक मिलेगी, परफॉर्मेंस शीट मिलेगी और पता चलेगा कि कितने सारे बच्चों में आपने कितना अच्छा परफॉर्म करा है। और इसके सबके ऊपर, सबके ऊपर एग्जाम देने का जो फी है, फी वो एकदम न्यूनतम है, मतलब शून्य, जीरो है। आपको फ्री में एग्जाम देना है, तो भैया खाना पीना आपको सब कुछ है और पैसा एक भी नहीं देना। तो बड़े मस्त बात है, आज ही इनरोल कर लें। चलिए शुरू करते हैं हम हमारा सेशन। हमारे सेशन के अंदर हम बात करेंगे किस चीज के बारे में। हम सबसे पहले बात करेंगे हमारे यहाँ पहले वाले क्वेश्चंस के बारे में, ठीक है। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है, कौन से क्वेश्चन के बारे में हमें बात करनी है, देखते हैं। तो हमारे पास दिया हुआ है अ सर्कुलर कॉइल। देखो यहाँ पे क्या दिया है, हमारे पास दिया है अ सर्कुलर कॉइल, ठीक है। अब सर्कुलर कॉइल कौन सी है, a circular coil of wire consisting of, circular coil of wire consisting of hundred turns. तो इसके टर्न्स नहीं है, टर्न्स है, है ना। तो हंड्रेड टर्न्स, इसके अंदर हंड्रेड क्या है, टर्न्स है बेटा। इतना आप समझ गए क्या, इसके अंदर हंड्रेड टर्न्स है। टर्न्स मतलब इसको बार बार घुमाया गया है, सौ बार घुमाया गया है, हंड्रेड टर्न्स है इसके अंदर, है ना। अब हंड्रेड टर्न्स से क्या हो रहा है भैया, इसका कुछ फॉर्मूला बन रहा होगा अच्छा सा। चलो अपन देखते हैं कैसा क्या फॉर्मूला बन रहा है। तो यहाँ पर है कॉइल, इसका वायर है कुछ कुछ, और ये कॉइल किससे बनी हुई है, हंड्रेड टर्न्स इसके अंदर हैं। अब इसके अंदर एक और चीज दे रखी है, ईच ऑफ द रेडियस, सबकी रेडियस कितनी है, हर टर्न्स की है जिसकी रेडियस कितनी है, एट सेंटीमीटर। हमें एट सेंटीमीटर दे दिए। Carries a current of, carries a current of zero point four ampere. What is the magnitude of the magnetic field, इसका इतना। तो magnetic फील्ड क्या होगी, तो भैया हमें पता है कि अगर हमारे पास एक इस तरह से कॉइल होती है, हम सबको पता होना चाहिए, हमारे पास इस तरह से कॉइल है, कॉइल के कुछ नंबर ऑफ टर्न्स है, कॉइल के जो नंबर ऑफ टर्न्स होंगे उनकी वजह से सेंटर पर यहाँ पर एक magnetic फील्ड आती है क्योंकि इसके अंदर क्या बह रहा होता है, करंट बह रहा होता है। बेटा समझ गए क्या? तो इसके अंदर करंट बह रहा है जिसकी वजह से यहाँ सेंटर पे क्या आ रही है, magnetic फील्ड आ रही है। तो ये magnetic फील्ड कितनी होगी, B is going to be equals to, B is going to be equals to mu naught upon, B is going to be equals to mu naught upon 2 multiplied with I by R. बेटा सारी की सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। Mu naught upon 2 multiplied with I by R. Everyone, mu naught होगा, म्यू नॉट होगा 4 pi into ten to the power minus seven. Mu naught की वैल्यू रख दी मैंने, म्यू नॉट की value 4 pi into ten to the power minus seven multiplied with current. Current हमें कितना दिया है, 0.4 एम्पियर। ओके भैया, 0.4 एम्पियर हमें दे दिया करंट अपॉन हमें दे दिया है, अच्छा इसमें नंबर ऑफ टर्न्स एन भी मल्टीप्लाई होगा क्योंकि बेटा ये एक, ये तो एक कॉइल की वजह से है, एक लूप की वजह से, ऐसे कितने लूप है एन, तो नंबर ऑफ लूप 100 है। तो हम यहाँ पर इस पूरी की पूरी चीज को 100 से भी मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर 100 से भी मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि एन भी मल्टीप्लाई होगा क्योंकि ऐसे एन लूप है। ये जो magnetic फील्ड का फॉर्मूला है, ये जो मैंने यहाँ लिखा है, ये एक लूप का है, एन लूप है तो एन से मल्टीप्लाई करेंगे, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो हमने म्यू, आई और एन तीनों चीजों को डाला 2 और यहाँ पर आर से डिवाइड कर दिया। आर कितना है 8 सेंटीमीटर, तो 8 into ten to the power minus two, तो ये 8 आर की जगह क्या डाल दिया, 8 into ten to the power minus two. Clear है एवरीवन? सुपर डुपर सॉर्टेड हो गया यहाँ तक। अब जब हम इस पूरी की पूरी सिचुएशन को, इस पूरे के पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा pi into ten to the power minus four tesla, मतलब 3.14 into ten to the power minus four tesla. क्या समझ गए हर एक प्राणी बहुत ही अच्छे से एवरीवन सॉर्टेड। चलिए आगे बढ़ते हैं अगली चीज की तरफ, अगली चीजों को देखते हैं। हमारे पास अगला सवाल है। अगले सवाल में हमसे पूछा गया है कि अरे हाँ, हमारे पास अगला सवाल है। अगले सवाल में पूछा गया है अ लॉन्ग सोलोनॉइड। ठीक है भैया, कैसी सोलोनॉइड? छोटी मोटी सोलोनॉइड नहीं है, लॉन्ग सोलोनॉइड। हमसे बोला गया है अ लॉन्ग सोलोनॉइड, है ना, अरे यार लॉन्ग सोलोनॉइड नहीं है यार पापी, आओ सॉरी एक मिनट। हाँ, यहाँ पर हमसे बोला गया a long straight wire carry a current of 35 ampere. तो एक लॉन्ग स्ट्रेट वायर है जिसने 35 एम्पियर का करंट कैरी कर रखा है। Okay, what is the magnitude of field B at point 20 centimetre from the wire. तो एक लॉन्ग करंट कैरिंग वायर है, है ना, मैं यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ। कैसा वायर है भाई? लॉन्ग करंट कैरिंग वायर है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे ड्रॉ करूंगा किस तरह का वायर है, लॉन्ग करंट कैरिंग वायर। तो यहाँ देखो बहुत बड़ा लॉन्ग है, इनफाइनाइट जा रहा है। ये लॉन्ग करंट कैरिंग वायर है, इससे आर डिस्टेंस पर यहाँ पर r is equal to 20 centimetre पर फील्ड कितनी होगी, तो इसका आई ऊपर है, ऐसे इस पॉइंट पर फील्ड आएगी। निकालने का तरीका थंब ऊपर की तरफ, पॉइंट की तरफ हाथ करा, मतलब फील्ड किधर आएगी, अंदर की तरफ आएगी। चलो अंदर की तरफ जो भी फील्ड आएगी वो फील्ड आएगी कितनी, तो हम लिखेंगे B is equals to mu naught upon two pi I by R. Okay, mu naught की वैल्यू हमें पता, टू पाई की वैल्यू हमें पता, आई बाय आर की जो वैल्यू है, ध्यान से देख लो बेटा, आई बाय आर की वैल्यू है तो हमें आई की वैल्यू भी पता है, आर की वैल्यू भी पता है, सिर्फ बी पता करना। तो हम बी में यहाँ पे डाल देंगे म्यू नॉट की value four pi into ten to the power minus seven upon two pi. भैया four pi into ten to the power minus seven upon two pi, ये दोनों चीज हमने यहाँ पे डाली। मल्टीप्लाई करेंगे इसको आई से, आई हो जाएगा thirty five upon twenty into ten to the power minus two, thirty five upon twenty into ten to the power minus two. Cool है, हर एक प्राणी को बहुत ही अच्छे से सॉर्टेड हो रहा है। अब यहां पर इस, इस बात को समझिए, इन चीजों को देखिए, यहां से हमने इसे काटा तो ये आ गया टू। अच्छा एक काम करता हूं मैं आपको डायरेक्ट वैल्यू बता देता हूं। जब हम इस पूरी की पूरी चीज को सॉल्व करेंगे हमारे पास आंसर आ जाएगा three point five into ten to the power minus five tesla B. Sorted है। तो फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन ही हम इतनी देर से देख रहे हैं, दोनों क्वेश्चन अभी तक आए, दोनों फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन ही आ गए। फिर से वैसा की वैसा क्वेश्चन है। अब यहां देखो फिर से, a long straight wire in the horizontal plane, ठीक है, तो ये क्या है, in the horizontal plane carries a current of 50 ampere north to south. तो एक हॉरिजॉन्टल प्लेन है, है ना, तो आप समझना हॉरिजॉन्टल प्लेन है। अब ऊपर ऐसे होता है ये, ध्यान से देखना, ये है ईस्ट, ये है वेस्ट, ये है नॉर्थ, ये है साउथ। तो नॉर्थ से साउथ करंट जा रहा है ऐसे, समझ गए क्या? नॉर्थ से करंट किधर जा रहा है, साउथ की तरफ, नॉर्थ से करंट किधर जा रहा है, साउथ की तरफ। तो ऐसे करंट बह रहा है, ऐसे करंट बह रहा है, नॉर्थ से साउथ की तरफ करंट बह रहा है। Give the magnitude and the direction of B, give the magnitude and the direction of B at a point 2.5 metre east, east of the wire. तो हम यहां पर से, यहां पर से 2.5 metre east, 2.5 metre east of the wire, तो इस तरफ ईस्ट में 2.5 metre east of the wire. तो यहां पर हमें क्या निकालना है, देखो यहां से 2.5 मीटर ईस्ट, समझ गए बेटा? देखो जरा ध्यान से, हम इधर थे, इधर ऐसे, ये वाला था वायर, इधर नीचे की तरफ, वहां पर, वहां पर डायरेक्शन होगा, सीधा हाथ लेना है, सीधे हाथ में हमने थंब नीचे की तरफ पॉइंट करा, उधर रखा और डायरेक्शन आ गई बाहर की तरफ, बाहर की तरफ, बाहर की तरफ। एवरीवन, क्या ये बात समझ में आ रही है? वायर नीचे की तरफ जा रहा है, वायर नीचे की तरफ, वायर है, वायर में करंट नीचे की तरफ जा रहा है। मैंने करंट को ऐसे रखा, पूरे वायर को ऐसे रखा और किधर आया? बाहर की तरफ। तो यहां पर उस पॉइंट पर फील्ड किधर आई है? बाहर की तरफ। तो उस पॉइंट पे जो फील्ड आई है वो किधर आ गई है? बाहर की तरफ। तो मैं लिखूंगा B is equals to, उस पॉइंट पे जो फील्ड आएगी, फील्ड को मैं लिखूंगा B is equals to mu naught upon four pi. ध्यान से देखना बेटा, mu naught upon four pi, sorry यहां पे लिखेंगे mu naught upon two pi I by R, everyone. और फील्ड किधर आ रही है? बाहर की तरफ। तो मैं यहां पर बाहर की तरफ को कैसे लिखा दूंगा इस पॉइंट पे ऐसे, ये सपोज कोई पॉइंट P है, इस पे फील्ड जो आएगी वो किधर आएगी? बाहर की तरफ आएगी। Everyone super duper clear, mu naught upon two pi. तो अब यहां पर मैं वैल्यू लिखूंगा म्यू नॉट की four pi into ten to the power minus seven upon two pi I by R. अब जो आई होगा वो कितना होगा? फिफ्टी एम्पियर, और आर जो होगा वो कितना होगा? टू पॉइंट फाइव मीटर। तो आई होगा फिफ्टी एम्पियर और आर जो होगा वो होगा टू पॉइंट फाइव मीटर। एवरीवन, क्या बात काफी अच्छे से आपको क्लियर हो गई है? टू पाई से ये गया टू। अब यहां पर जो बी का वैल्यू आएगा, इस जगह पर हमें देखते हुए चलना है कि भैया जो सारी की सारी चीजें देखने के बाद बी का जो हमारा वैल्यू आने वाला है वो वैल्यू आ जाएगा four into ten to the power minus six tesla. ठीक है, again a formula based question, पर इसमें घुमा फिरा के आपको परेशान करने की कोशिश की गई। हमें बहुत अच्छे से समझ में आ गया कि भैया ये वायर पूरा की पूरा वर्टिकली डाउनवर्ड है और इस पे जो फील्ड है वो वर्टिकली कैसे आ रही है, फील्ड कैसे आ रही है? बाहर की तरफ आ रही है, अपवर्ड डायरेक्शन में आ रही है। तो इधर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ और फील्ड आ गई बाहर की तरफ अपवर्ड डायरेक्शन में। सॉर्टेड है। चलो अब हम देखते हैं अगला सवाल। A horizontally overhead power line carries a current of 90 ampere in east to west direction. तो एक हॉरिजॉन्टली ओवरहेड पावर लाइन है, मतलब एक पावर लाइन है जो मेरे जैसे सर के ऊपर से जा रही हॉरिजॉन्टली, ठीक है। तो ये आदमी कोई खड़ा हुआ है, आ, तो अब यहां पर ऐसे लाइन जा रही है, चलो मैं बता देता हूं इसमें क्या हो रहा है। इसमें ईस्ट टू वेस्ट करंट जा रहा है, देखो इसमें ईस्ट से वेस्ट, तो ऐसे ही होता है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये ऊपर की तरफ नॉर्थ है, नीचे की तरफ साउथ है। तो ईस्ट से वेस्ट की तरफ क्या जा रहा है? करंट जा रहा है। करंट जो होगा वो कितना होगा? 90 एम्पियर। एवरीवन, तो करंट जो होगा वो कैसा होगा? 90 एम्पियर। इधर से इधर जा रहा है, करंट होने वाला है कैसा? 90 एम्पियर। क्या बात आपको काफी अच्छे से समझ में आ गई। उधर से इधर जा रहा है करंट, करंट होने वाला है 90 एम्पियर। अब हमसे पूछा गया what is the magnitude and the direction of the magnetic field due to the current, what will be the, what will be the current, what will the magnitude and direction of the magnetic field due to the current 1.5 meter above। तो यहाँ पे करंट जो जा रहा है इससे 1.5 मीटर बिलो का पूछा है, ठीक है, बिलो ऐसे, इससे 1.5 मीटर नीचे यहां।
ठीक, तो यहाँ पर 1.5 मीटर इसका आर आ गया और एक पॉइंट है यहाँ पर इधर, ऐसे पॉइंट बना देता हूं कि एक पॉइंट है, ये पॉइंट का नाम है सपोज पी। इस पर फील्ड का डायरेक्शन कैसे होगा, हम क्या करेंगे, हम हमारा सीधा हाथ लेंगे, हम सीधे हाथ का थंब, थंब किसके डायरेक्शन में रख देंगे भैया, हम सीधे हाथ का थंब रख देंगे करंट की डायरेक्शन में, नीचे की तरफ पॉइंट करेंगे बाहर, तो हमें पता चला वहां पे फील्ड किधर आ गया, बाहर वाली डायरेक्शन में। एवरीवन क्या आपको समझ में आ रहा है? ऐसे करके आप देखेंगे, थंब को करंट की डायरेक्शन में रखा, ऐसे ऐसे करा तो फील्ड किधर आ गया, इस पॉइंट पर बाहर की तरफ। तो हमें पता चला पी पॉइंट पे जो फील्ड है वो आउटसाइड है। ओके, अब फील्ड का चीकू भैया मैग्नीट्यूड कैसे निकलेगा, वही फॉर्मूला हमारा B is equals to, क्योंकि ये कैसा वायर है बेटा, लाइन है, करंट कैरिंग वायर है, एक बहुत बड़ा पावर लाइन है ऑब्वियसली, ठीक है, तो हम करंट कैरिंग वायर मानेंगे इसको infinite, mu naught upon two pi, प्यारी जनता, mu naught upon two pi I by R. अब म्यू नॉट कितना भाई, four pi into ten to the power minus seven upon two pi multiplied with current हमारा, मल्टीप्लाइड विथ आई, आई हमारा कितना भैया, आई है हमारा 90 एम्पियर। ओके, और नीचे हमारे पास क्या आया है, जल्दी से बता दो भैया, नीचे जो हमारे पास आया है वो कितना आया है, नीचे हमारे पास आ गया है आर वन पॉइंट फाइव। ठीक है, जब इस पूरी की पूरी वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा one point two into ten to the power minus five tesla. क्या समझ गए? इस पूरी की पूरी चीज में हमारा आंसर आएगा one point two into ten to the power minus five tesla. Everyone clear है ना बेटा? फॉर्मूला बेस्ड ही क्वेश्चन आ रहे हैं, चार क्वेश्चन सॉल्व करें, चारों के चारों फॉर्मूला बेस्ड हैं। फिफ्थ क्वेश्चन को देखते हैं, what is the magnitude of magnetic force per unit length. तो ये हमसे पूछा जा रहा है what is the magnitude of magnetic force per unit length, magnetic force per unit length if on a wire carrying a current 8 ampere making an angle 30 degree with the direction of uniform field इतना। ओके, तो करंट कैरिंग वायर है जो 30 डिग्री पर है। तो देखो बेटा यहाँ पर एक करंट कैरिंग वायर है, है ना, ये करंट कैरिंग वायर है ऐसे आई, और ये किससे 30 डिग्री पर है, इधर फील्ड जा रही है, इधर फील्ड जा रही है ऐसे, तो फील्ड से क्या है 30 डिग्री पर, समझे क्या, थीटा इज इक्वल्स टू कितना आ गया 30 डिग्री। तो ये फील्ड से 30 डिग्री बना रहा है, इससे 30 डिग्री, इससे 30 डिग्री। तो हमें क्या करना होता है, अगर हमें फोर्स निकालना होता है, ठीक है, तो magnitude of force per unit length पूछा है, तो हमें, हमें क्या निकालना है, force is equals to I, ध्यान से देखना बेटा, छोटे से फोर्स के लिए हम क्या लिखते हैं, D F is equals to I D L cross B.
ऐसे लिखते हैं, force is going to be equals to I D L cross B. Everyone sorted है, सुपर डुपर सॉर्टेड। यही आगे चल के बी आई एल बनता है। तो ये वाला फोर्स का अगर हम फॉर्मूला, अगर हम इसके मैग्नीट्यूड की बात करें तो हो जाएगा I D L B sine theta. तो लेंथ जो इसकी है और जो इसकी magnetic फील्ड है उन दोनों के बीच का एंगल कितना है, लेंथ और magnetic फील्ड के बीच का एंगल कितना है, 30 डिग्री। तो हम बोलेंगे इसका साइन थीटा आ जाएगा 30 डिग्री। तो हम लिखेंगे D F upon D L is equals to I B sine 30 degree. Okay, D F upon D L मतलब force per unit length is equals to I B L I B sine theta. I कितना है, आई है जीरो पॉइंट, आई है एट एम्पियर, बी है 0.15 और साइन थीटा है one by two. Everyone sine theta कितना है, one by two. I hope तुम्हें काफी अच्छे से चीज समझ में आ गई होगी। इसका जो आंसर हमारा आने वाला है वो आंसर आएगा 0.6 न्यूटन पर मीटर। बेटा समझे, फोर्स पर यूनिट लेंथ हम यहाँ निकाल रहे हैं तो 0.6 न्यूटन पर मीटर हमारा आंसर सॉर्टेड है। चलिए, ये फिर से एक तरह से थोड़ा सा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, उतना ज्यादा फॉर्मूला बेस्ड नहीं था पर थोड़ा सा फॉर्मूला बेस्ड तो था। और आ, उसके आगे आपको थोड़ा एंगल वगैरह और वो सब डायग्राम भी देखना था, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं था, एक स्टेप ज्यादा थी, छोटी सी एक स्टेप। अब यहाँ पे देखें, a 3.0 centimetre wire carrying a current of 10 ampere. तो एक कैसा वायर है, 3 सेंटीमीटर का वायर है, इसका करंट है 10 एम्पियर, ठीक है। Is placed inside a solenoid perpendicular to its axis. तो बेटा देखो, सोलोनॉइड ऐसे होती है, है ना, सोलोनॉइड में magnetic फील्ड लाइंस ऐसे जाती है और इसके एक्सिस के परपेंडिकुलर ऐसे, सोलोनॉइड का एक्सिस ये है और उसके परपेंडिकुलर ऐसे हमने किसको खड़ा कर दिया है, एक वायर को खड़ा कर दिया है। जो वायर कितने का है, 3 सेंटीमीटर वायर है और इस वायर के अंदर करंट भी है। अब ये 3 सेंटीमीटर का वायर और इस वायर के अंदर देखो बेटा, ये 3 सेंटीमीटर का वायर है और इसके अंदर करंट भी है, ठीक। और यहाँ पे जो फील्ड होती है सोलोनॉइड के अंदर वो यूनिफॉर्म फील्ड होती है। तो अगर तुम तरीके से देखो तो ये कहना ये चाह रहे हैं कि जो लाल कलर की फील्ड है ये एक यूनिफॉर्म फील्ड है जो इस तरफ से बाहर ऐसे आ रही है, किसी भी डायरेक्शन में जा रही है, तुम्हें उसमें फड़फड़ानी नहीं है कि भैया किस डायरेक्शन में जा रही चीकू भैया, हमारी तो जान ही निकल गई, जान ही निकल गई चीकू भैया। अब ये वाली जो फील्ड है, इस पूरे के पूरे फील्ड में इसमें क्या बह रहा है, करंट भी बह रहा है। तो तुम्हें यह भी सोच के चलना है कि भैया इसके अंदर क्या बह रहा है, करंट बह रहा है, फील्ड में रखा हुआ है। अब इस पे फोर्स कितना लगेगा, what is the magnitude of, what is the magnetic force on the wire. तो अब देखो करंट, लेंथ और बी तीनों चीजें क्या हैं, एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, एल इधर है, बी उधर है। तो हम लिखेंगे force is equals to B I L, ये ऐसे लिखते हैं I L या फिर I L B sine theta, I L B sine theta. Everyone क्या ये बात समझ में आ गई? I L B वही I D L cross B, यहाँ पे एल पूरा है तो I L cross B sine theta, इसी तरह से लिखेंगे। तो यहाँ पर बेटा जो एल है, पहले तो जो आई है वो आई कितना दिया है 10 एम्पियर, लेंथ है वो कितना दिया है थ्री अपॉन हंड्रेड, और साइन थीटा कितना दिया है, सॉरी बी भी तो दिया है, बी कितना दिया है जीरो पॉइंट टू सेवन, और साइन थीटा कितना दिया है, साइन थीटा, साइन थीटा बता दो 90 डिग्री। क्यों? क्योंकि लेंथ इधर है और बी बाहर है, तो ये दोनों के बीच का एंगल कितना हो गया 90 डिग्री। समझ में आ गया तुम्हें? अंधेरा कायम रहे। 90 डिग्री अब हमारे पास आ गया, तो इसको 90 नहीं साइन 90 लिखेंगे, साइन 90 को लिख देंगे 1। जब इस पूरे चीज को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आने वाला है वो आंसर हमारे पास आएगा भैया eight point one into ten to the power minus two newtons. इतना ही आ रहा है ना, एक मिनट रुक जाओ। आ, ये आ गया। इसके बाद एल हमारा है 3 सेंटीमीटर, यस, हम्म, तो 8.1 into ten to the power minus two newtons. Sorted है, क्लियर है भाई, समझ में आ गया है। चलो ये हमारे पास सारे सवाल सॉल्व हो गए। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4.7 है। तो two long parallel straight wire A and B carrying current of 8 ampere and 5 ampere, ठीक है, in the same direction are separated by a distance of 4 centimetre. तो दो लॉन्ग स्ट्रेट वायर हैं, ये एक वायर ए है, एक वायर बी है, ठीक है। तो ये वायर है करंट ए, एक वायर है करंट बी, ठीक। इसके अंदर जो करंट है ये 8 है, इसके अंदर जो करंट है वो है 5 है, ठीक है। इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस कितनी है, 4 सेंटीमीटर। तो 8 5 दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना है, 4 सेंटीमीटर है। अब, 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 अब एस्टिमेट द फोर्स ऑफ, ये वाला ए है, ये वाला बी है, तो हमसे पूछा गया estimate the force of, force of 10 centimetre of A, मतलब इस 10 सेंटीमीटर ऑफ ए पे कितना फोर्स लग रहा है। तो बहुत ही सिंपल है, इसकी वजह से यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है वो हमें देखना है। तो हम पहली बात तो फोर्स पता लगा लेते हैं। हमेशा फोर्स का क्या होता है, देखो जरा ध्यान से, फोर्स पर यूनिट लेंथ का फॉर्मूला जो होता है वो होता है force per unit length is equals to mu naught I one I two upon two pi R.
F upon L का फॉर्मूला होता है mu naught I one I two upon two by two pi R. Everyone super duper sorted, यहाँ पे टू पाई आर ऐसे सब करके फॉर्मूला आ गया। ये दोनों पे सेम होगा, इसकी वजह से इस पे, इसकी वजह से इस पे सेम होगा, एकदम सेम होगा। अब हमें पता करना है एफ, तो हम लिखेंगे म्यू नॉट को four pi into ten to the power minus seven multiplied with एक का करंट आठ, एक का करंट पांच upon two pi multiplied with R. R क्या है, दोनों के बीच का सेपरेशन, उसे हम लिख देंगे four into ten to the power minus two upon L. इससे ये चला गया टू बार, इससे ये चला गया टू बार, इससे ये चला गया फोर बार, एवरीवन, इससे ये चला गया ten to the power minus five. तो फोर्स कितना आ गया, फोर्स पर यूनिट लेंथ कितना आ गया, वो आ गया फोर्स पर यूनिट लेंथ कितना आ गया, वो आ गया भैया हमारा twenty into ten to the power minus five, twenty into ten to the power minus five. क्या बात क्लियर है, twenty into ten to the power minus five. Okay, तो force per unit length F upon ten centimetre is equal to twenty into ten to the power minus five आ गया। तो ये एल, एल को मैं अभी ऐसे लिखे रहने देता हूं। तो एफ हमें फोर्स पर यूनिट लेंथ पता है, कितनी लेंथ पे निकालना है, तो मैं F is equal to twenty into ten to the power minus five into L का बोल दूंगा। कितनी लेंथ पे निकालना है, तो टेन सेंटीमीटर पे। ये आपको समझ में आ रहा है, हमें कहां पर निकालना भाई, टेन सेंटीमीटर पे। तो टेन सेंटीमीटर के लिए हम क्या लिखेंगे, twenty into ten to the power minus five multiplied with ten into ten to the power minus five. हर एक प्राणी इस चीज के ऊपर बहुत ही अच्छे से क्लियर हो चुका है क्या? तो ट्वेंटी इंटू दिस इज आ गया two hundred into minus five नहीं minus two, ten to the power minus two centimetre में कन्वर्ट करा, तो आ गया two hundred into ten to the power minus seven, तो इसे लिख देंगे two into ten to the power minus five. ये आ जाएगा हमारा आंसर। एवरीवन, इतना न्यूटन फोर्स लगेगा। अभी हमारा सेवंथ क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन को देखते हैं। एट्थ क्वेश्चन हमारा इस बारे में क्या कह रहा है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा देखते हैं, एट्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे बोला गया है एक सोलोनॉइड है, सोलोनॉइड के अंदर, सोलोनॉइड के अंदर a solenoid closely wound solenoid eight eighty centimetre इसका लेंथ होगा, एटी सेंटीमीटर लॉन्ग होगी, has five layers of wedding, <laughs> winding, five layers of winding of four hundred turns each. तो भैया इसके ऊपर पांच लेयर की वाइंडिंग है, सब में कितना है, फोर हंड्रेड टर्न्स है, ठीक है, ओके है। अब यहाँ पे बोल दिया the diameter of solenoid is इतना, ठीक, बहुत बढ़िया। If the current carried in is eight ampere, estimate the magnitude of B inside the solenoid.
near its centre. तो मैं आपको सिंपल सी चीज बता देता हूं, इसका फॉर्मूला होता है सोलेनॉइड के सेंटर पे magnetic फील्ड का म्यू नॉट एन आई मुन्नी, म्यू नॉट एन आई मुन्नी, ठीक है। अगर अपन एन की बात करें तो ये mu naught number of turns per unit length होता है, ठीक है, number of turns per unit length, तो इसे एन अपॉन एल भी लिख सकते हैं। लेंथ अगर दे रखी है तो नंबर ऑफ टर्न्स कितने हो रहे हैं उसको लेंथ से डिवाइड कर दो। एरिया वेरिया पे कोई डिपेंड नहीं करता ये अभी के लिए। तो हम यहाँ पे बात करेंगे कि चलो कितना इसका आंसर लिखना, तो four pi into ten to the power minus seven हमने म्यू नॉट की वैल्यू लिख दी। एन जो नंबर ऑफ टर्न्स हमें लिखने हैं वो नंबर ऑफ टर्न्स की वैल्यू हम कितने लिखेंगे, तो नंबर ऑफ टर्न्स बेटा पांच बार चार चार सौ के पांच हमने यहां पर लगाए हैं। तो हमने कितने लगाए हैं टोटल, चार चार सौ मल्टीप्लाइड विथ फाइव, फोर हंड्रेड के वायर की जो वाउंड्स हैं वो हमने पांच बार लगाए, मतलब दो हजार लगाए, ठीक है। तो यहाँ पे चार सौ मल्टीप्लाइड विथ पांच मल्टीप्लाइड विथ आई, आई कितना आ गया एट एम्पियर अपॉन लेंथ हमारी कितनी आ गई, इसकी लेंथ दे रखी है एटी सेंटीमीटर, तो मैं लिख दूंगा eighty into ten to the power minus two. Okay, ten to the power minus two से इससे ये चला गया टेन बार, इसके जीरो से ये जीरो एक कट गया। अब हम जैसे इस पूरी की पूरी चीज को सॉल्व करेंगे हमारे पास आखिरी में जो आंसर आ जाने वाला है वो आ जाने वाला है two point five into ten to the power minus two tesla. Everyone clear है? तो इसकी magnetic फील्ड हम सभी लोगों को पता चल गई। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ये था हमारा आठवां सवाल। अब हम देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन में क्या पूछा गया? नाइन्थ क्वेश्चन में पूछा गया है कि एक स्क्वायर लूप है, एक स्क्वायर कॉइल है, वही square loop of side 10 centimetre consist of two twenty turns. तो भैया यहाँ पर एक स्क्वायर लूप है, है ना, ये स्क्वायर लूप है। इस स्क्वायर लूप की जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं वो कितने हैं, ट्वेंटी टर्न्स। नंबर ऑफ टर्न्स हैं वो कितने हैं, ट्वेंटी टर्न्स। इसके अंदर जो साइड है वो कितनी है, टेन सेंटीमीटर। इधर भी ये जो साइड है ये कितनी है, टेन सेंटीमीटर। अब बोला गया है कैरीज अ करंट ऑफ, यहाँ इसके अंदर जो करंट बह रहा है वो करंट कितना बह रहा है, कैरीज अ करंट ऑफ 12 एम्पियर। इसके अंदर जो करंट बह रहा है वो कितना बह रहा है, 12 एम्पियर। अब बोला गया इसको वर्टिकली सस्पेंड कर दिया, इसको एकदम ऐसे वर्टिकली सस्पेंड कर दिया है नॉर्मल टू द प्लेन। अब coil makes an angle 30 degree with the direction of uniform horizontal magnetic field. ठीक, तो बेसिकली ये क्या हो गया, एक magnetic डाइपोल हो गया। अब मैं आपको बता देता हूं कि magnetic डाइपोल है उसे ऐसे डिनोट किया जाता है और उसे एम से डिनोट किया जाता है। तो ये magnetic डाइपोल की तरह बिहेव कर रहा है। अब ये जो कॉइल है, मतलब इसका इस तरफ आएगा magnetic डाइपोल, ये एम, इसे मैंने ऐसे दिखा दिया, ठीक है। तो कॉइल क्या कर रही है, हम जरा समझना, coil is suspended vertically, coil is suspended vertically and normal to the plane, तो प्लेन के नॉर्मल है, ओके एवरीवन। अब यहाँ पर जो प्लेन है उसके नॉर्मल पे, ठीक है, तो जो प्लेन है उसके परपेंडिकुलर पे। तो coil makes an angle 30 degree with the direction of, coil makes an angle 30 degree with the direction of horizontal magnet, magnetic field of magnitude इतना। What is the magnitude of torque experienced by the coil? तो अब यहां पर देखिएगा कि जो इसने, इसने एंगल बनाया है magnetic फील्ड से, वो कितना बनाया है, 30 डिग्री। तो magnetic फील्ड को मैं किसी और कलर से डिनोट कर देता हूं, मैं डिनोट कर देता हूं ब्लू से। तो यहां पर ये वाला जो एंगल बनाया है कितना बनाया, 30 डिग्री। अब हम क्या लिखेंगे, अब हम लिखेंगे भैया ये एम है, ये बी है। तो यहां पर जो टॉर्क लगा, टॉर्क लगेगा M B sine theta, okay, M B sine theta. M कितना है, एम हम निकालेंगे, एम आएगा I N A Meena multiplied with B और साइन थीटा आ जाएगा साइन 30 डिग्री। क्या क्लियर है? ओके है। आई कितना है, आई है 12 एम्पियर, एन कितना है 20 है, एरिया कितना है, एरिया आ जाएगा इसका 10 into ten into ten to the power minus two four. क्यों चीकू भैया ऐसा एरिया क्यों लिखा, 10 into ten into ten into ten to the power minus four. Chiku भैया ये एरिया क्यों लिखा, ये एरिया इसलिए लिखा है 10 into ten into ten to the power minus four, ये जो एरिया लिखा है ये इसलिए लिखा है क्योंकि, क्योंकि इस एरिया में, इस एरिया में सिर्फ इसका जो magnetic फील्ड है, magnetic डाइपोल मोमेंट, उसी में इसका magnetic डाइपोल मोमेंट एग्जिस्ट कर रहा है। तो ये वाला area ten to the power minus four उसका यूनिट कन्वर्जन बता रहा है और साइन थीटा को वन बाई टू लिख देंगे। तो जब हमसे ये पूरी की पूरी चीज के बाद टॉर्क पूछा जाएगा तो टॉर्क की जो वैल्यू आने वाली है आंसर देने के बाद वो आएगी zero point nine six newton metre final value. Everyone क्या आप सॉर्टेड हैं? क्या आप सॉर्टेड हैं? जल्दी से बता दीजिए, ठीक है। अच्छा इसमें magnetic फील्ड की वैल्यू तो लिखी नहीं मैंने, 0.8, magnetic फील्ड की वैल्यू तो लिखी नहीं, वो आएगी 0.8 टेस्ला, ये वाली, ठीक है, वो भी आएगी 0.8 टेस्ला। सॉर्टेड है। अगला सवाल देखते हैं, टेंथ वाला क्वेश्चन जो हमारा होने वाला है। इस टेंथ वाले क्वेश्चन में हमसे पूछा भैया, पूछा गया है कि दो मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर है M one and M two, दोनों के बारे में कुछ कुछ डेटा यहाँ पर पूरा इस तरह से डिटेल में दे रखा है। अब देखिए दोनों के बारे में सारा डेटा यहाँ दे रखा है। अब इसमें पूछा और क्या है, इसमें पूछा यह गया है कि भैया इनकी वोल्टेज सेंसिटिविटी और करंट सेंसिटिविटी का रेशियो बताओ। तो पहले हम करंट सेंसिटिविटी देखेंगे। अब करंट सेंसिटिविटी में M two and M one, हमें किसे देखना है, M two upon M one. तो Current sensitivity of two upon current sensitivity of one, two upon one करना है। फॉर्मूला क्या लिखेंगे? फॉर्मूला लिखेंगे N two A two B two upon K two upon N one A one B one upon K one. Sorted. इससे के वन से के टू कट गया, N two A two B two upon N one A one B one, N two A two B two upon N one A one B one. क्या इतनी बात आपको काफी अच्छे से क्लियर हो गई अभी तक की? ठीक है, अब यहाँ पर देखेंगे इसमें जब सारी की सारी वैल्यूज हम पुट कर देंगे तो हमारा आंसर आएगा 1.4। बेटा एन वन की, ए वन की, बी वन की, तीनों की वैल्यू उसमें पुट करनी है, एन टू की, ए टू की और बी टू की, ये सारी की सारी वैल्यू जब आप वहां पे पुट करेंगे आपका आंसर आ जाएगा 1.4। अब यहीं पे आपको क्या करना है, अगला वाला वोल्टेज सेंसिटिविटी, तो हमें voltage sensitivity of two upon voltage sensitivity of one करना है। तो वोल्टेज सेंसिटिविटी का फॉर्मूला होगा N one A one B one upon K one R one upon N two A two B two upon K two R two. अब के वन और के टू सेम होते हैं तो एक कट जाएंगे, हमारा आंसर जो निकल के आएगा वो आएगा N one A one B one upon N two A two B two multiplied with R two और आर वन। तो इस पूरी चीज को हम वैल्यूज को पुट करेंगे तो हमारा आंसर यहाँ पर निकल के आ जाने वाला है वन। एवरीवन सॉर्टेड है? तो ये बहुत छोटा सा क्वेश्चन था। चलिए अगला सवाल देखते हैं। In a chamber of, in a chamber a uniform magnetic field 6.5 Gauss is maintained. ठीक है, तो एक चैम्बर है जहां पे uniform magnetic field 6 point gauss maintain की गई है। An electron is shot into the field with a speed, speed दे रखी है नॉर्मल टू द फील्ड, मतलब फील्ड से परपेंडिकुलर स्पीड पर इलेक्ट्रॉन को फेंका गया है। ओके, तो एंगल बिटवीन कितना है भैया, वेलोसिटी और magnetic फील्ड का बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री है ना, तो वेलोसिटी और magnetic फील्ड के बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री है। अब यहां पर देखते हैं electron is shot into the field with a speed of this 4.8 into ten to the power 6 metre per second normal to the field. Explain why the path of the electron is circle. तो बेटा पाथ ऑफ इलेक्ट्रॉन सर्कल क्यों होगा? क्योंकि इस केस में पहली चीज तो आप एक्सप्लेन कर दोगे कि जो फोर्स आता है, आपको लिख देना बढ़िया प्यारे से इंग्लिश में कि जो फोर्स आता है, force is going to be perpendicular to the velocity and it will always remain perpendicular to the velocity and the magnitude of force is constant. तो फोर्स का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है और उसकी डायरेक्शन हमेशा वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है। तो इस तरह के फोर्स को हम सेंट्रीपीटल फोर्स बोलते हैं, जिसकी वजह से पार्टिकल सर्कुलर मोशन करने लगे।
पहली चीज क्लियर हो गई। Explain why the path of the electron is circle, ये हमने एक्सप्लेन कर दिया। डिटरमाइन द रेडियस, कितनी होगी रेडियस, तो रेडियस होगी r is equals to M V upon Q B. Radius होने वाली है r is equals to M V upon Q B. अब हमें m पता है, mass of electron 9.1 into ten to the power minus thirty one. Velocity हमें पता है, वेलोसिटी है 4.8 ten to the power six. Q charge पता है 1.5 into ten to the power minus sixteen. One point five क्यों लेना, क्योंकि क्वेश्चन में दिया है, होता 1.6 है लेकिन यहाँ क्वेश्चन में 1.5 दिया है तो इससे ले रहे हैं। और बी, बी हमें दिया है 6.5 गॉस। एक गॉस, गॉस सीजीएस यूनिट है, एक gauss ten to the power minus four tesla का होता है, तो हम यहाँ पर ten to the power minus four लिख देंगे। जैसे ही हम इस पूरी की पूरी चीजों को सॉल्व करेंगे हमारे पास निकल के आंसर आ जाएगा 4.2 सेंटीमीटर। एवरीवन, हमारे पास जो आंसर निकल के आएगा वो कितना आएगा, 4.2 सेंटीमीटर। सॉर्टेड हो गया क्या हर एक प्राणी को सब कुछ। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इसके बाद हम हमारे पास जो दे रखा है वो दे रखा है क्वेश्चन नंबर 12। इसमें बोला है कि पिछला वाला जो क्वेश्चन था 4.11 उसमें फ्रीक्वेंसी भी ऑब्टेन कर लो and does the answer depends on the speed of electron. तो बेटा फ्रीक्वेंसी जो होती है और टाइम पीरियड जो होता है स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन पर डिपेंड नहीं करता, क्योंकि टाइम पीरियड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है two pi M by Q B, और जो फ्रीक्वेंसी होती है वन अपॉन टाइम पीरियड होती है, इसका फॉर्मूला हो जाता है Q B upon two pi M. दोनों ही चीजें, दोनों ही चीजें क्या होती हैं, वेलोसिटी पर डिपेंड नहीं करती, क्योंकि ऑब्वियसली इनके फॉर्मूले में वेलोसिटी नहीं आ रहा है। अगर हम वेलोसिटी इंक्रीज भी कर देते हैं तो टाइम पीरियड इंक्रीज नहीं होता है। ठीक है, अब ये वाली चीज F is equals to, तो आपसे सिर्फ पूछा है डज, तो आप बोलोगे no it does not depend on the velocity. अब इसके बाद uh, हमसे पूछ लिया कि इसका फ्रीक्वेंसी ऑफ रिवॉल्यूशन क्या होगा, तो फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए हम डालेंगे Q, Q one point five into ten to the power minus nineteen बोला था, है ना, six point five into ten to the power minus four gauss, six point five gauss दिया था ना ये, सिक्स पॉइंट फाइव गॉस, तो ये six point five into ten to the power minus four tesla ये दिया था। अब इसके बाद टू पाई की वैल्यू तो हमें पता ही है, और हम यहाँ पर डाल देंगे वैल्यू एम की। एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी भैया, जरा तेजी से बता दो, एम की वैल्यू कितनी आ जाने वाली है, एम की वैल्यू आ जाएगी nine point one into ten to the power minus twenty thirty one. Sorted है। इन सारी की सारी वैल्यूज को जैसे ही हम सॉल्व करेंगे ये आ जाएगी ऑलमोस्ट 18 मेगा हर्ट्ज, ऑलमोस्ट 1.8 टू 18, 18.2 आएगी, पर हम इसे बोल देंगे ऑलमोस्ट 18 मेगा हर्ट्ज। ठीक, सॉर्टेड है। चले आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगले सवाल में हमारे पास दे रखा है अ सर्कुलर कॉइल, ठीक है, एक सर्कुलर कॉइल है। इस सर्कुलर कॉइल में थर्टी टर्न्स है और इसकी रेडियस है एट सेंटीमीटर। ठीक, अब ये ये क्या कर रही है, carrying a current of six ampere is suspended vertically. तो इसका एरिया है, इसकी रेडियस दे रखी है और इसके अंदर करंट है, इसको वर्टिकली सस्पेंड कर दिया है in uniform horizontal magnetic field of one tesla. बिल्कुल जैसा पिछला सवाल था, एक स्क्वायर रिंग वाला हमने सवाल करा था, वैसा कि वैसा ये एक सर्कुलर रिंग वाला सवाल है। सर्कुलर रिंग यहाँ पर, ऐसे सर्कुलर रिंग यहाँ पर खड़ी हुई, आ, लटकी हुई है इस तरह से, और इसके अगल बगल करंट घूम रहा है। अब यहाँ पे बोला गया है the field lines make an angle of 60 degree with normal to the coil. तो भैया 60 degree with the normal to the coil, तो ये जो नॉर्मल है इसका, इससे 60 डिग्री पे फील्ड लाइंस जा रही हैं। मतलब अगर मैं इसका एम बोलूं, magnetic dipole moment coil का ऐसे बोलूं, तो जो फील्ड लाइन है, फील्ड लाइन है जो बी है, वो किस पे जा रही है, वो 60 डिग्री पे जा रही है। तो अब हम क्या लिखेंगे, अब हम लिखेंगे torque will be equals to M B sine 60 degree. ठीक है, calculate the magnitude of the counter torque that must be applied. ठीक है, तो ये वाली चीज हमें अप्लाई करनी पड़ेगी। अब यहाँ पर जब हम एम लिखेंगे तो एम लिखने के लिए हम इसमें एम के अंदर लिखेंगे I N A Meena B sine 60 degree. Everyone, तो torque is going to be equals to I N A B sine 60 degree. I की वैल्यू कितनी आएगी, 6 एम्पियर, एन की वैल्यू आएगी 30, एरिया की वैल्यू आएगी pi into eight into ten to the power minus two का square multiplied with sine 60, that is root three by two. Okay, जैसे ही हम इस, इस चीज का आंसर निकालेंगे, इस चीज का आंसर निकल के आ जाएगा 3.131 नैनोमीटर। ओके, सॉर्टेड है, newton metre, not nanometre, newton metre. अब अगर हम इसी का पी वाला पार्ट करें, वुड योर आंसर चेंज, क्या आपका आंसर बदल जाएगा इफ सर्कुलर कॉइल, जो कॉइल का शेप है circular, it is replaced by कोई और planar same to same coil, but उसका एरिया सेम है, शेप कुछ अलग है, तो आंसर होगा no. Why? Because torque only depends on, torque सिर्फ डिपेंड करता है एरिया कितना है। किसी भी लूप का, करंट कैरिंग वायर का जो लूप है उसका एरिया कितना है उस पर डिपेंड करता है, शेप पे डिपेंड नहीं करता। समझ गए क्या? तो एरिया पे डिपेंड करेगा। अगर आपने एरिया का मैग्नीट्यूड बदला है तो टॉर्क चेंज होगा, otherwise torque will not change. I hope तुम्हें समझ में आया होगा, जो भी चीजें थी यहीं तक थी। तो तब तक के लिए दिस इज मी चीकू भैया signing off, bye bye, good night, tata.